अनुपम खेर ने फिल्म सारान से बॉलिवूड डेब्यू किया था इस फिल्म की सफलता के बाद उन्होंने एक हफते में 57 फिल्में साइन की थी लेकिन इस फिल्म में उन्हें काम माहिश बैट को शाप देने के बाद मिला उन्हें शुटिंग के दस दिन पहले ही फिल्म से निकाल दिया गया था और उनकी जगा संजीव कुमार को कास्ट किया था दरसेल फिल्म अर्थ के बाद माईश बट दूसरी फिल्म सारांज बना रहे थे जिसके लिए उन्होंने पहले अनुपम खेर को एक बुड़े व्यक्ति के रोल के लिए कास्ट किया था इसके लिए अनपम खेर शुटिंग के छे महीने पहले से ही बुड़े व्यक्ति का रोल निमाने की तियारी करने लगे थे यह दोती कुर्था पहन कर बुड़े व्यक्ति के जैसे चड़ी लेकर चलते थे शुटिंग एक जनवरी को शुरू होने वाली थी लेकिन 20 सेमर को उनके पास एक दोस्का कॉल आया कि राच्षी प्रडक्शन की फिल्म सारांच से उनने निकाल दिया गया यह सुनने के बाद अन्पमखे ने माईश बट को फोन किया तब माईश बटे उनने बताए कि वो किसी न्यू कमर को अपनी फिल्मे कास्ट नहीं करना चाते इस वज़े से उन्होंने संजीव कुमार को कास्ट किया है